मैं प्रोपेसर राजिस भुरे डिपार्मेंटा फार्मसी इस युडियो में आपका फिर से सर्श्वागत और इस महतोपुर्ण वीडियो में हम लिखने लाइक समझेंगे और इसके बारे में जो नोट से वो मैंने वीडियो के अद में अप्लोड के हैं आप लिख भी सकते या स्क्रिन्शाट ले सकते हैं तो चलिए इसके आंसर को समझते हैं iodine is an essential micronutrient required daily at 100 to 150 micrograms for normal human growth and development यानि iodine एक आवश्चक सुष्म पोशक्ता तो है जिसकी सामान्य मानवृद्धी और विकास के लिए प्रतिदिन सव से 150 microgram की आवश्चकता होती है डेपेशिंसी आप iodine can cause यानि iodine की कमी से यह प्राब्लेम होते हैं जैसे physical and mental retardation यानि शारेरिक और मांशिक मंदता क्रेटिनिजम यहां क्रेटिनिजम का अर्थ आम तौर पर एक जल्मजाद स्थिती है जो शारेरिक बाउनेपन यानि हाइट की कमी और बौदिक विकलांगता से चिन्नित होती है अबॉर्षन यानि गर्वपात स्टील यानि मुरूत बच्चे का जल्म, देप, म्यूतिजम, बहरापन, स्क्विंट यानि भेंगापन, यानि तीर्चा देखना and various types of goiter और भिन परकार के गंडमाला हो सकते realizing the magnitude of the problem यानि समष्या की भयावता को समझते हुए, the government of India launched a 100% centrally assisted national goiter control program NGCP in 1962 यानि भारत सरकार ने 1962 में 100% launch किया है, centrally assisted यानि केंद्रे सहायता प्राप्त राष्ट्य घिंगा नियंतरन कारिकरम इन आगस्ट 1992, the National Goiter Control Program NGCP was renamed यानि अगस्ट 1992 में राष्ट्य घिंगा नियंतरन कारिकरम का नाम बदल कर नया सुधारित नाम रग दिया है और वो है National Arden Deficiency Disorders Control Program याना है DDCP यानि राष्ट्य आइडिन अलपता विकार नेंतरन कारिकरम यह नाम क्यों बदल दिया है तो with a view of wide spectrum of Arden Deficiency Disorder यानि मानसिक जैसे Arden अलपता विकारों के व्यापक स्पेक्ट्रम को ध्यान में रखते हुए क्योंकि यह Arden Deficiency यानि Arden की कमतरता क्या होता है तो problem like mental and physical retardation यानि मानसिक और शैरिक मंदता, देप, मुटिजम, बदीर, उत्परिवर्तन, क्रियाटिनिजम, बवनेपन, स्टील बर्थ, यानि मुरूत बच्चे का जल्म, अबर्शन, एक्स्ट्रता यानि गर्वपाद इत्यादी the program is being implemented in all the states, UTS, for entire population यानि यह कारिक्रम सभी राज्यो, UTS यानि Union Territories State यानि केंदरशाशित परदशों में संपुर्ण आबाजी के लिए लागु किया जा रहा है तो यहां तक आधे marks हो गए और बचे होए marks पाने के लिए उसके objectives point लिखना पड़ेगा पहला objective service is to assess the magnitude of iodine deficiency disorder in the district यानि जिलो में iodine की कमी से होने वाले विकारों की भयावाता का आकरण करने के लिए सरुक्षन next supply of iodized salt in the place of common salt यानि सामाने नमक के स्तान पर iodine नमक की आपुर्ती next resurface to assess यानि आकलन यानि पता लगाने के लिए पुन्हा सरुक्षन किसका तो iodine deficiency disorders यानि iodine की कमी से होने वाले विकारों and impact of iodized salt after every 5 years in the district यानि iodine युक्त नमक के प्रभाव का आकरण करने के लिए जिलो में हर 5 साल के बाद पुन्हा सरुक्षन next laboratory monitoring of iodized salt and urinary iodine excretion यानि iodine युक्त नमक और मुत्र में iodine उत्सरजन की प्रोग्षाला में निगरानी next health education and publicity यानि स्वास्त शिक्षा और प्रचार तो इसे repeat repeat करके क्योंकि यह question annual exam में पहले आ चुका है और भी आने के chances है थैंक्स repeat repeat अजब कर यो K K K